मैं आज आपको NCRT 7th Class के Lesson 1 का सारभोमिक व्यस्क मताधिकार की पढ़ाना चाहती हूँ बच्चों ये नोट्स मैंने अपने हाथों से त्यार की है सारभोमिक व्यस्क मताधिकार समानता के विचार पर आधारित है इस विचार के अकोर्डिंग पर देक व्यक्ति जिसकी आई यू 18 वर्स से अधिक हो उसे वोट देने का अधिकार है बच्चों इसमें आत्मकथा जूटन के बारे में भी बताया गया है इस पुस्तक के लेखक ओम परकास बालमी की एक परशिद दलित लेखक थे दलित यानि कुछला हुआ या तूटा हुआ होता है इस पुस्तक में उन्होंने दलित जालती का होने के कारण अपने साथ स्कूल में शिक्षकों एम छात्रों द्वारा किये गए कारियों को दुरुएवार को व्यक्त किया है बच्चों इस में इस पुस्तक में मध्यान भोजन मिड्डे मील के बारे में भी बताया गया है मिड्डे मील की ओजना सर पड़ता हम तमिल नाडू में की गई थी ये कुश्चन सीट एट में पहले आ चुका है 2001 में उस्तम न्यालेम ने सभी राज्यों को इस वस्तक को जारी किया दोपैर का बोजन बच्चों संसत हमारे लोक्तंत्र का अधार इस्तम है रोजा पार्क्स अफरीकी अमेरिकन महिला अफरीका के लोग काले होते हैं इसलिए एक दिसंबर 1965 को बस में किसी गोरे वेक्ती को अपनी शीट ने देने पर उसके साथ अंदोलन शुरूआ रोजा पार्क्स अफरीकी अमेरिका ओरत जिसकी एक विद्रोई पर्तिकिरिया ने अमेरिकी थ्यास की दिशा को बदल दी